गाइस व्हाट्सअप, मैं आपका एक बार फिर से स्वागत करती हूँ biology hubb चैनल में। तो अगर आपने अभी तक ये चैनल लाइक, सब्सक्राइब या शेयर नहीं किया है तो प्लीज़ आप इस चैनल को जल्द से जल्द लाइक करिए, वीडियो पसंद आए तो शेयर ज़रूर करिए और प्लीज़ अपनी क्वेरीज मुझे कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइए। सो मैं आप सभी लोगों का biology hubb चैनल में वेलकम करती हूँ। सो आज हम क्या करने वाले हैं, आज हम जो टॉपिक लेने वाले हैं वो है आपका glycolysis. सो glycolysis का मतलब जैसे कि आप देख ही पा रहे हैं, ग्लाइको का मतलब होता है ग्लूकोज और लाइसिस का मतलब होता है ब्रेकडाउन। तो यानी आज जो हम स्टडी करने वाले हैं वो है आपका ब्रेकडाउन ऑफ ग्लूकोज, ठीक है। तो I hope you all are very excited इस टॉपिक को समझने के लिए। एंड मैं आपको जो ट्रिक्स बताऊंगी जिससे कि आपके glycolysis बिल्कुल आपको टिप्स पे लर्न हो जाएंगी, आपको ऐसा बिल्कुल नहीं होगा आपको पाथवे लगता है कि बहुत बड़ा है, अरे इतने सारे steps है कैसे याद रहेंगे, लेकिन अगर आप इस वीडियो को देखेंगे एंड तक तो I am sure आपको जो glycolysis है वो आपको बिल्कुल टिप्स पे लर्न हो जाएगी और आपको कभी नहीं भूलेंगे। So I hope you all are excited because I am excited to teach you. So चलिए बढ़ते हैं सबसे पहले स्टेप की ओर। तो सबसे पहले स्टेप में क्या होता है कि आपका ग्लूकोज जो है वह आपका चेंज होता है glucose-6-phosphate में, और इस रिएक्शन में आपका ATP यूटिलाइज होता है और ADP प्लस PI आपका बनता है। यानी फर्स्ट स्टेप में आपका ATP कंज्यूम हो रहा है, ग्लूकोज से glucose-6-phosphate बनता है, और इस रिएक्शन को जो एंजाइम कैटलाइज करता है वो है आपका hexokinase. देखिए आपके glycolysis में जितने भी स्टेप है वो सब एंजाइम से कैटलाइज्ड है, ठीक है। तो जो फर्स्ट स्टेप में जो आपका एंजाइम इन्वॉल्व है वो है आपका hexokinase. अच्छा, glucose-6-phosphate बनने का पर्पस ये होता है कि एक बार आपका ग्लूकोज से glucose-6-phosphate बन जाता है तो ग्लूकोज अब आपके सेल से बाहर नहीं जा पाता, ठीक है। नेक्स्ट जो है आपका सेकंड स्टेप है कि आपका glucose-6-phosphate से अब आपका बनता है फ्रुक्टोज-6-phosphate, ठीक है। तो आपका जो ग्लूकोज है अब वो आपका फ्रुक्टोज में चेंज हो जाता है, और अब आपका इस इस रिएक्शन को जो एंजाइम कैटलाइज कर रहा है वो है आपका फॉस्फोग्लूकोआइसोमरेज। फॉस्फोग्लूकोआइसोमरेज, देखिए जो आपका ग्लूकोज से जो फ्रुक्टोज बन रहा है अब ये आपके आइसोमर्स है, इसीलिए जो एंजाइम इन्वॉल्व है वो है आइसोमरेज, ठीक है। और आपका because glucose is getting converted into fructose तो आपका phosphoglucoisomerase is the enzyme, और ये आपका है स्टेप टू।
चलिए बढ़ते हैं स्टेप थ्री की तरफ। स्टेप थ्री में क्या है कि आपका फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट अब फ्रुक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट में चेंज होगा। वन सिक्स बिस फॉस्फेट मतलब अब एक और फॉस्फेट आपकी ऐड हो जाएगी, ठीक है। जब भी आपकी फॉस्फेट ऐड होती है तो वो एंजाइम जो आपके कैटलाइज करते हैं रिएक्शन, उन्हें काइनेज कहते हैं। अब फ्रुक्टोज से आपका फ्रुक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट बन रहा है, तो अब इस एंजाइम का नाम हो गया फॉस्फो फ्रुक्टोकाइनेज, ठीक है, क्योंकि आपका फॉस्फेट ग्रुप ऐड हो रहा है इसीलिए काइनेज। और इस रिएक्शन में भी आपका ATP जो है वो कंज्यूम हो रहा है, ठीक है। अब आपको ये हमेशा याद रखना है कि कहाँ कहाँ ATP जो है वो कंज्यूम हो रहा है और कहाँ पे बन रहा है। तो अभी तक जितने भी रिएक्शन देखे हैं, रिएक्शन वन और रिएक्शन थ्री दोनों में ही ATP यूटिलाइज हो रहा है। और ये जो है आपका रिवर्सिबल रिएक्शन नहीं है, जैसे कि hexokinase वाला रिएक्शन जिसके अंदर ग्लूकोज ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में चेंज होता है, वो भी आपका रिवर्सिबल नहीं है। तो ये आपके रेट डिटर्मिनिंग steps हैं। रेट डिटर्मिनिंग steps मतलब अगर ये रिएक्शन होंगे तभी बाकी के रिएक्शन होंगे, अगर इनमें से कोई भी एक रिएक्शन नहीं होगा तो glycolysis नहीं हो पाएगी। अच्छा, ये आपका स्टेप फोर एंड फाइव जो है वो कंबाइंड है। अब आपके फ्रुक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट से सबसे पहले आपका बनते हैं two molecules of dihydroxy acetone phosphate. जैसे आप देख पा रहे हैं कि डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट में तीन कार्बन है और हमारे ग्लूकोज या हमारे फ्रुक्टोज जो है उनमें कितने कार्बन होते हैं, वो होते हैं आपके सिक्स कार्बन। तो आपके सबसे पहले टू मॉलिक्यूल्स ऑफ आपके डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट बनते हैं, जो कि फिर आपके आइसोमरेज रिएक्शन से ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट में चेंज हो जाते हैं। तो आपका basically fructose one six bis phosphate जो है वो टूट रहा है डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट और ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट में। उसके बाद आपका डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट भी आपका आइसोमरेज एंजाइम से ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट में चेंज हो जाता है। तो at the end of reaction five आपके पास टू मॉलिक्यूल्स हो जाते हैं ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट के, ठीक है। स्टेप फोर आपका ये है कि आपका फ्रुक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट जो है वो टूटता है इनटू डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट और ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट। दो एक ही टाइम पे ये दो मॉलिक्यूल बना रहा है। Two molecules of dihydroxy acetone phosphate नहीं बन रहे हैं, मैंने आपको पहले बताया था, लेकिन two molecule of dihydroxy acetone phosphate नहीं बनते हैं। आपके फ्रुक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट से आपके डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट का एक मॉलिक्यूल बन रहा है, एक मॉलिक्यूल बन रहा है ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट का, और फिर आपका जो डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट है वो भी आइसोमरेज एंजाइम से ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट में चेंज हो जाता है स्टेप फाइव में। तो at the end of step five आपके पास टू मॉलिक्यूल्स हो जाते हैं ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट के। अब स्टेप सिक्स में अब आपके पास टू मॉलिक्यूल्स हैं ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट के। अब क्या होगा, अब ये आपके two molecules of glyceraldehyde three phosphate जो है वो आपके बना देंगे two molecules of one three bis phosphoglycerate. अब इसके अंदर भी देखिए आपका एक तो फॉस्फेट ग्रुप ऐड हो रहा है, और जो एल्डिहाइड मोइटी है वो आपकी ग्लिसरेट मोइटी में चेंज हो रही है, यानी आपके जो कार्बोक्सिलिक एसिड है उसमें चेंज हो रही है। तो यहाँ पे जो एंजाइम काम कर रहा है वो है आपका ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट डीहाइड्रोजिनेज, ठीक है। और इस रिएक्शन में आपके दो N A D plus molecule जो है वो आपके two N A D H plus two protons release करते हैं। तो आपके स्टेप सिक्स में टू ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट जो है आपके two molecules of one three bis phosphoglycerate बना रहे हैं एंड आपका जो एंजाइम इन्वॉल्व है ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट डीहाइड्रोजिनेज, क्योंकि यहाँ पे आपके two molecules of N A D plus जो है वो two molecule of N A D H plus two protons release कर रहे हैं, ठीक है। अब हम आते हैं स्टेप सेवन पे। स्टेप सेवन में क्या हो रहा है कि आपके two molecules of one three bis phosphoglycerate जो बने हैं, अब ये आपके टू थ्री फॉस्फोग्लिसरेट बना रहे हैं, ठीक है। अब इस रिएक्शन में क्या हो रहा है, आपका एक फॉस्फेट ग्रुप जो है वो आपका रिलीज हो रहा है, यानी कम हो रहा है, और इस रिएक्शन में आपका ADP से ATP बन रहे हैं, टू मॉलिक्यूल्स ऑफ ADP से टू मॉलिक्यूल ऑफ ATP बन रहे हैं। देखिए आपके पास टू मॉलिक्यूल्स है वन थ्री बिस फॉस्फोग्लिसरेट के। अब आपका जब एक मॉलिक्यूल आपका थ्री फॉस्फोग्लिसरेट बनाएगा तब एक ADP से ATP बनेगा, इसी तरह जब दूसरा वन थ्री बिस फॉस्फोग्लिसरेट आपका थ्री फॉस्फोग्लिसरेट बनाएगा तब भी एक ATP, ADP से ATP बनेगा। तो इस तरीके से आपके टू ADP से टू ATP स्टेप सेवन में आपके बनेंगे। अब स्टेप एट में जो आपके two molecules of three phosphoglycerate बने हैं वो आपके टू फॉस्फोग्लिसरेट बना देंगे। तो बेसिकली जो आपका फॉस्फेट ग्रुप जो थर्ड पोजीशन पे था अब वो आपका सेकंड पोजीशन में आ रहा है। तो ऐसे रिएक्शंस को आपके म्यूटेज एंजाइम जो है वो कैटलाइज करते हैं क्योंकि आपकी पोजीशन चेंज हो रही है। तो ये आपका जो एंजाइम यहाँ पे काम करेगा वो होगा फॉस्फोग्लिसरो म्यूटेज, ठीक है। उसके बाद आपके two molecules of two phosphoglycerate जो बने हैं, इस रिएक्शन में basically two water molecule release होंगे और आपके बनेंगे टू phosphoenolpyruvate, ठीक है। और इस रिएक्शन में आपके टू वाटर मॉलिक्यूल्स रिलीज होंगे। नेक्स्ट स्टेप टेन में आपका जो टू phosphoenolpyruvate बने थे, अब यहाँ पे क्या होगा, आपके टू मॉलिक्यूल्स ऑफ pyruvate बनेंगे। तो जो आपका फॉस्फेट ग्रुप जो सेकंड पोजीशन के कार्बन से अटैच्ड है वो आपका रिलीज हो जाएगा और वहाँ पे आपका कीटोन मोइटी आ जाएगी। सी डबल बॉन्ड ओ जो होता है वो आपका कीटोन ग्रुप होता है। तो आपका टू pyruvate बनेंगे और यहाँ पे भी आपके टू मॉलिक्यूल्स ऑफ ADP जो है वो टू मॉलिक्यूल्स ऑफ ATP बनाएंगे। और यहाँ पे जो एंजाइम कैटलाइज हो रहा है वो हो रहा है pyruvate काइनेज। और ये भी आपका रेट डिटर्मिनिंग स्टेप है, रिवर्सिबल रिएक्शन नहीं है क्योंकि एरो हेड एक ही तरफ आपको दिख रहा है।
तो ये आपकी ओवरऑल समरी है आपके glycolysis की जो मैंने आपको स्टेप वाइज समझाई है। अगर मैं आपको फ्लो चार्ट में समझाती तो शायद आप कुछ स्टेप भूल जाते, लेकिन मैंने आपको स्टेप वाइज समझाया ताकि आपके दिमाग में हर एक स्टेप रहे और किसके बाद क्या बनना है ये आपको पता हो। तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप है कि जब ग्लूकोज से ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट बनता है, जिसे hexokinase करता है, और ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट बनने का फ़ायदा क्या है कि अब एक बार ग्लूकोज अगर ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में चेंज हो गया तो फिर वो सेल से बाहर नहीं जा सकता। फिर ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट से आपका बनेगा फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट, फिर फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट से आपका वन सिक्स बिस फॉस्फेट बनेगा, और आपकी शुरुआत के रिएक्शंस में ATP यूटिलाइज होता है और एडीपी बनता है। उसके बाद आपका fructose one six bis phosphate glyceraldehyde three phosphate बनाएगा और डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट बनाएगा। फिर डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट जो है आइसोमरे आइसोमराइज करेगा और अगेन ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट बनाएगा with the help of enzyme isomerase. उसके बाद ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट से आपका वन थ्री बिस फॉस्फोग्लिसरेट बना, थ्री फिर थ्री फॉस्फोग्लिसरेट, फिर टू फॉस्फोग्लिसरेट, उसके बाद phosphoenolpyruvate एंड फाइनली आपका pyruvate. तो इस स्टेप में आप देख सकते हैं कि शुरुआत में आपके two molecules of ATP utilise हुए हैं और बाद में आप देख सकते हैं कि आपके जो लास्ट में two two molecules of ATP यानी फोर ATP आपके बने हैं और टू मॉलिक्यूल्स ऑफ एनएडीएच बने हैं। तो अगर आप देखें तो फोर ATP बाद में बने और टू मॉलिक्यूल्स ऑफ एनएडीएच बने और शुरुआत में आपके टू ATP यूटिलाइज हुए, तो नेट जो आपके ATP प्रोड्यूस हो रहे हैं वो टू है और two NADH plus H plus बन रहे हैं। तो ये आपको याद रखना है। सो, अगर आप देखें तो अब आपके ये बेसिकली स्टेप है। सबसे पहले glycolysis होती है जिसमें pyruvate बनता है, उसके बाद आपकी Krebs cycle होती है जिसमें एनएडीएच और एफएडीएच मॉलिक्यूल बनते हैं, and finally electron transport chain होते हैं जहाँ पे एनएडीएच एंड एफएडीएच से आपके बेसिकली प्रोटॉन ग्रेडियंट जनरेट होता है, ऑक्सीडेटिव phosphorylation होता है और ATP जनरेशन होता है। तो glycolysis is the first step for ATP generation, ठीक है। तो उसके बाद हम आते हैं हमारे नेक्स्ट स्लाइड पे। तो देखिए नेट आपका रिएक्शन ये है कि ग्लूकोज से pyruvate बन रहा है जिसे हम पायरुविक एसिड भी बोलते हैं, और नेट आपका एंड में जो आपके जो glycolysis के टू ATP नेट बन रहे हैं, क्योंकि टू एट आपके लास्ट के स्टेप में फोर ATP बने थे, लेकिन अर्लियर आपने टू ATP यूटिलाइज भी किए थे, तो नेट ATP की जो आपकी प्रोडक्शन है वो टू ATP है और two NADH plus two protons आपके at the end of glycolysis बन रहे हैं। सो देखिए आपका सबसे पहले सेल साइटोप्लाज्म में ग्लूकोज आएगा, ठीक है। अब एक बार आपके सेल में ग्लूकोज आया, pyruvate बना, टू मॉलिक्यूल ऑफ ATP बने, टू मॉलिक्यूल ऑफ pyruvate बने। अगर आपके सेल में ऑक्सीजन की कमी है तो आपका pyruvate जो है वो चेंज हो जाएगा लैक्टिक एसिड में।
ठीक है। और ये जो लैक्टिक एसिड है बेसिकली जब आप विगरस एक्सरसाइज करते हैं ये तब बनता है क्योंकि आपकी ऑक्सीजन कम हो जाती है। अच्छा, लेकिन जब आपकी बॉडी में ऑक्सीजन अवेलेबल होती है तो लैक्टिक एसिड जो है वो आपका अगेन pyruvate में चेंज हो जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया में जाता है, ठीक है, और वहाँ पे आपके 32 मॉलिक्यूल ऑफ ATP प्रोड्यूस होते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होती है, वाटर प्रोड्यूस होता है, और जो कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर है वो फिर आपकी सेल से बाहर डिफ्यूज़ हो जाता है, ठीक है। तो ये आपका ओवरऑल glycolysis है। नेक्स्ट देखिए, अगर आपको मेरा चैनल पसंद आ रहा है, यूज़फुल लग रही है वीडियोस, तो प्लीज़ आप चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और हाँ जी बिल्कुल सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल आपने भूलना नहीं है। एंड प्लीज़ बेल आइकन भी दबाइए ताकि जब भी कोई नेक्स्ट वीडियो आए आप उसको सबसे पहले देख पाए। सो प्लीज़ अपना बहुत बहुत ध्यान रखिए और प्लीज़ मेरा चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.